नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा आपका जो इंट्राडे प्रॉफिट है वो कब आता है और उस प्रॉफिट का यूटिलाइज कैसे कर सकते हैं इंट्राडे में, ट्रेडिंग में, या फिर आप उसको टी प्लस टू डेज के बाद कैसे निकाल सकते हैं, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। क्योंकि आप सबका ये बहुत क्वेरी आ रहा है कि सर मेरा जो प्रॉफिट है आज का वो दिख नहीं रहा, मैं कितने दिन में निकाल सकता हूँ, क्या उसका मैं यूटिलाइज कर सकता हूँ इंट्राडे ट्रेडिंग में, या फिर मैं उसको विड्रॉ कर सकता हूं टी प्लस टू डेज के बाद। तो ये सारी चीजें जो है मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो कृपया लाइक कर दें, अपलोड कर दें, सब्सक्राइब और शेयर कर दें। तो दोस्तों यहाँ पे देखें, तो दोस्तों यहाँ पे देखें कल मैंने ट्रेड किया हुआ था तो उसका जो मुझे एट सेवेंटी सेवन रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ था, उसमें जो मेरा बिल अमाउंट हुआ है सिक्स एटी रुपीज़ का हुआ है, मतलब ऑलमोस्ट। और जो बाकी चीज़ें हैं उसमें गवर्नमेंट टैक्स और ब्रोकरेज जो है वो डिडक्ट हो गया है। Upstox में जो ब्रोकरेज है वो जीरो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट और ट्वेंटी रुपीज़ है, मतलब अगर आप एक लाख का ट्रेड करते हो तो एक लाख का जीरो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट होता है फिफ्टी रुपीज़। फिफ्टी रुपीज़ और ट्वेंटी रुपीज़ में जो सबसे कम है वो ब्रोकरेज लगेगा आपको, मतलब ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा। अगर आप टेन थाउजेंड का ट्रेड करते हो तो टेन थाउजेंड का zero point zero five percent five rupees होता है, तो आपको फाइव रुपीज़ का ब्रोकरेज लगेगा। तो ऐसे करके जो है मेरा six eighty point five five rupees जो है क्रेडिट हुआ था मेरे अकाउंट में। तो दोस्तों मैं फंड्स पे आ गया। फंड्स पे देखें अवेलेबल टू ट्रेड जो है थ्री पॉइंट टू सेवन है और मेरा यूज्ड फंड जो है सिक्स सेवेंटी एट है, मतलब ऑलमोस्ट जो मेरा कल का पैसा था प्रॉफिट का वो टी प्लस टू डेज में यहाँ पे क्रेडिट हो गया है। मतलब इस पैसे का मैंने यूज किया है आज, मैं बताऊंगा आपको इंट्राडे में भी किया है और डिलीवरी होल्डिंग में भी किया है। तो आप जो है जो टी प्लस टू डेज था Upstox में, मैंने बोला था दोस्तों ये ब्रोकर ब्रोकर पे डिपेंड करता है, आप टी प्लस टू डेज तक फंड विड्रॉ नहीं कर सकते, कुछ दिन पहले तक आप यूटिलाइज भी नहीं कर सकते थे, लेकिन अब जो है ब्रोकर क्या कर रहा है टी प्लस वन डेज में ही आपको दे रहा है। मतलब वो कैसे अपना एक्सचेंज से मैनेज करता है वो उसकी टेंशन है, लेकिन आप टी प्लस वन डेज में जो है अपने प्रॉफिट का यूटिलाइज कर सकते हैं, उसको विड्रॉ नहीं कर सकते। तो ठीक है, तो यहाँ पे देखें टोटल फंड six eighty one point three one दिखा रहा है। कल जो मेरा प्रॉफिट में से ब्रोकरेज और गवर्नमेंट टैक्स कट के जितना पैसा बचा था वो मेरा टोटल फंड्स में यहाँ पे दिख गया। तो आप जो भी ट्रेड करेंगे आज, जो भी आपका प्रॉफिट होगा, आप आज के लिए वेट करें, आपको सेम वैसा ही मैसेज आएगा, आप उसमें देख लेंगे। सीआर मतलब क्रेडिट, मतलब जो आपने प्रॉफिट किया है और गवर्नमेंट टैक्स ब्रोकरेज डिडक्ट होने के बाद जो पैसा आपका रिफंड हुआ है वो सीआर में होगा। डीआर मतलब डेबिट, अगर आपने लॉस किया है तो गवर्नमेंट टैक्स और ब्रोकरेज ऐड होगा और डीआर लिखा हुआ आएगा आपके अमाउंट के साथ, मतलब उतना अमाउंट आपके फंड्स में से डेबिट होगा। मान लो सर मेरे पास उतना अमाउंट नहीं होता तो, तो यहाँ पे दोस्तों you total funds आपको माइनस में दिखाता। आप जब भी पैसे डालते या फिर जब भी आप कोई स्टॉक सेल करते तो इतना पैसा आपका मैनेज होके, मतलब सेटल होके आपको विड्रॉ करने का मौका मिलता।
ये बात समझ गए? तो मेरा टी प्लस वन डेज हुआ है, कल मैंने प्रॉफिट जनरेट किया था, ये मेरा पैसा आ गया है यहाँ पे टोटल फंड्स में। अब मैं विड्रॉल फंड्स पे क्लिक करता हूँ। देखें दोस्तों, जैसे ही मैंने विड्रॉल फंड्स पे क्लिक किया, मेरा अवेलेबल टू विड्रॉ दिखा रहा है 0.76 ही, मतलब इतने ही पैसे मैं अभी निकाल सकता हूँ। जो मेरा प्रॉफिट हुआ है सिक्स एट्टी वन रुपीज का, वो अभी अनसेटल्ड है। यहाँ पे देखिए अनसेटल्ड अमाउंट दिखा रहा है सिक्स एट्टी पॉइंट फाइव फाइव। तो यहाँ पे आप डाउन साइड एरो पे क्लिक करें तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है this is an outstanding amount that is yet to be settled cleared into your account. मतलब ये जो है आपका अभी भी पेंडिंग में है, मतलब कल मैंने ट्रेड किया था तो आज टी प्लस वन डे हुआ, कल मेरा टी प्लस टू डेज को ये पैसा रिलीज हो जाएगा और यहाँ पे अवेलेबल टू विड्रॉ में इतना अमाउंट आपको दिखेगा। समझ गए? तो अनसेटल्ड अमाउंट 680.55 है, मेरा जो 76 पैसे यहाँ पे पहले से था वही आपको टोटल फंड्स में दिखा रहा है। अगर आप फिर से टेन थाउजेंड रुपीज ऐड करते हैं तो यहाँ पे टोटल फंड्स में दिखाएगा ten thousand six eighty one point three one, लेकिन जब आप विड्रॉ पे जाएंगे तो आपका अवेलेबल टू विड्रॉ 0.76 ही दिखाएगा, क्योंकि आज जो आप फंड्स ऐड करते हैं Bank से, अगर मान लो कुछ भी ट्रेड नहीं किया है तब भी उसका सेटलमेंट होगा रात में, कल आप विड्रॉ कर सकते हैं, आज विड्रॉ नहीं कर सकते। अगर आपने आज फंड ऐड किया है तो आज विड्रॉ नहीं कर सकते यहाँ पे विड्रॉ फंड पे क्लिक करके। अगर आपको फंड विड्रॉ करना है, मान लो यहाँ पे अवेलेबल टू विड्रॉ दिख रहा है तो यहाँ पे अपना अमाउंट डाल दें और यहाँ पे विड्रॉ फंड पे क्लिक कर दें, आपको टी प्लस वन डेज में आपके Bank अकाउंट में पैसा चला आएगा, मतलब ट्रेडिंग प्लस वन डे में। आज आपने विड्रॉल रिक्वेस्ट डाला तो शायद आज शाम तक चला है, नहीं तो कल सुबह वर्किंग डे है तो कल सुबह तक तो पक्का चला आएगा वो। आप क्या करें, यहाँ पे आपका पोर्टफोलियो दिख रहा है, इस पोर्टफोलियो पे क्लिक करें। दोस्तों मैंने बताया हुआ है जो भी आपका पोजीशंस में इंट्राडे ट्रेडिंग किया होगा आपने, चाहे आपने होल्डिंग सेल किया हो या आपने इंट्राडे बाई सेल किया हो, सब कुछ यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अगर जीरो है मतलब आपने पोजीशन क्लोज कर दिया है। यहाँ पे देखिए आपको इंट्राडे और डिलीवरी लिखा हुआ है। डिलीवरी में यहाँ पे अगर प्लस है मतलब आपने लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया हुआ है। अगर डिलीवरी में यहाँ पे माइनस है मतलब आपने होल्डिंग्स, ये जो आपका होल्डिंग्स है यहाँ से आपने सेल किया हुआ है। तो पोजीशंस में देखिए मैंने गोल्ड भी जो है एक क्वांटिटी बाई किया हुआ है, ये गोल्ड ईटीएफ है निपॉन का, तो मैंने एक क्वांटिटी गोल्ड ईटीएफ बाई किया हुआ है, मैंने एक क्वांटिटी आईओसी का बाई किया हुआ है और मैंने थ्री क्वांटिटी आईटीसी का बाई किया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने सिक्स सेवेंटी एट रुपीज जो है ऑलमोस्ट तीनों स्टॉक के लिए लॉन्ग टर्म होल्डिंग के लिए बाई कर लिया है। डिलीवरी मतलब आज इसको मैं बाई करूंगा, आज इसको सेल नहीं करता तो कल ये मेरे होल्डिंग्स में चला आएगा। होल्डिंग्स में आने के बाद मैं इसको आज कल सेल करूं, आप बीटीएसटी कर सकते हैं, आज बाई करके कल सेल कर सकते हैं, एक महीने बाद सेल करूं या दस साल बाद सेल करूं, वो मेरे ऊपर है। तो holding stocks mainly long term के लिए होता है। तो कोई कोई का सवाल होता है सर यहाँ मैंने डिलीवरी में बाई किया है, क्या मैं यहाँ पे प्रॉफिट दिख रहा है मेरा, यहाँ पे देखो तीनों में प्रॉफिट दिख रहा है, क्या मैं इसको सेल कर सकता हूँ? बिल्कुल दोस्तों, आप यहाँ पे क्लिक करें आईटीसी पे, यहाँ पे आपको स्क्वायर ऑफ आएगा, इस पे क्लिक करें। आप यहाँ पे देखें सब कुछ है, यहाँ पे रिव्यू करके यहाँ पे आप सेल पे क्लिक कर दें। तो दोस्तों जैसे ही आप सेल करेंगे ये आपका 75 पैसे का जो प्रॉफिट है वो बुक हो जाएगा और यहाँ पे आपको फंड्स में चला आएगा वो टी प्लस टू डेज में, समझ गए। लेकिन आप उसको यूटिलाइज कर सकते हैं टी प्लस वन डेज के बाद। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, यहाँ पे आपका जीरो हो जाएगा, मतलब आपने डिलीवरी में आज बाई किया, डिलीवरी में आज आपने सेल कर दिया, तो आपको डिलीवरी का ब्रोकरेज काउंट नहीं होगा, वो इंट्राडे ब्रोकरेज काउंट होगा, समझ गए। आपने जो भी ट्रेड किया उसका इंट्राडे ट्रेड किया है मतलब इंट्राडे ब्रोकरेज काउंट होगा, चाहे आपने डिलीवरी में किया हो, इंट्राडे में किया हो, कवर ऑर्डर किया हो, ओसीओ ऑर्डर किया हो, वो आप पे डिपेंड करता है। लेकिन आपने आज बाई करके आज सेल कर दिया, आज सेल करके आज बाई कर लिया, तो वो इंट्राडे काउंट होगा और इंट्राडे ब्रोकरेज आपको जनरेट होगा। सर क्या इसमें मुझे डीपी चार्ज लगेगा? डीपी चार्ज बाइंग में दोस्तों नहीं है। डीपी चार्ज जब आप सेल करते हैं होल्डिंग से, मतलब यहाँ से अगर मान लो मैंने आज बाई किया हुआ है, कल मेरे होल्डिंग्स में आ गया, कल मैं बीटीएसटी करता हूँ तो मुझे डीपी चार्ज देना होगा twenty one point eight three rupees पर स्क्रिप्ट। पर स्क्रिप्ट मतलब गोल्ड बीज एक, एक स्क्रिप्ट हो गया, आईटीसी एक स्क्रिप्ट हो गया, येस Bank एक स्क्रिप्ट हो गया, और मैं तीनों सेल करता हूं तो मुझे तीन स्क्रिप्ट हो गया। चाहे वन क्वांटिटी सेल करूं चाहे वन लाख क्वांटिटी सेल करूं, मतलब नहीं है, वो twenty one point eight three rupees लेगा पर स्क्रिप्ट। और दोस्तों यहाँ पे मैंने जुबिलेंट फूड में one thirty point three five का प्रॉफिट बुक किया है, तो ये इंट्राडे है, तो इसका तो इंट्राडे ब्रोकरेज लगेगा। मैं बताता हूँ कैसे किया था। यहाँ पे आप ऑर्डर्स में चले जाएं, नीचे आ जाए दोस्तों, यहाँ पे देखिए मेरे पास सिक्स एट्टी रुपी था स्टार्टिंग में, तो मैंने यहाँ पे वन क्वांटिटी पहले सेल किया टू थ्री फाइव एट पे, तो यहाँ पे सेल किया one quantity almost three hundred rupees का मुझे मार्जिन मांगा, तो सिक्स हंड्रेड में से थ्री हंड्रेड रुपीज मैं चला गया, तो थ्री हंड्रेड रुपीज बचा। अब यहाँ पे मैंने गोल्ड बीज का जो है एटीन क्वांटिटी देखिए यहाँ पे डिलीवरी सेल किया, डिलीवरी सेल किया मतलब जो मेरे होल्डिंग्स में थे वो मैंने सेल कर दिया eighteen quantity four point forty five point one one पे, तो मुझे यहाँ पे नाइन हंड्रेड का मार्जिन मिल गया। नाइन हंड्रेड का मार्जिन और थ्री हंड्रेड रुपीज़ पहले था, मतलब कितना हो गया ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़। उस ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ में मैंने थ्री क्वांटिटी और सेल कर दिया जुबिलेंट फूड, मतलब थ्री फिफ्टी के हिसाब से थ्री क्वांटिटी में कितना हो गया वन इलेवन हंड्रेड रुपीज़ हो गया। तो मैंने इलेवन हंड्रेड रुपीज़ का थ्री क्वांटिटी इंट्राडे यहाँ पे देखें इंट्राडे में मैंने सेल कर दिया टू थ्री फाइव टू पे, तो मेरा टोटल क्वांटिटी हो गया फोर, फोर क्वांटिटी मैंने सेल किया था, उसको मैंने बाय कर लिया टू थ्री टू वन पे, तो मतलब मेरा एवरेज जो था दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करें, देखिए मेरा एवरेज सेलिंग जो था two three five three point seven nine पे था और मेरा एवरेज बाइंग टू थ्री टू one पे था। जब भी आप सेल करते हैं पहले बाई नीचे करना होता है प्रॉफिट के लिए, तो मैंने नीचे में बाई कर लिया, तो यहाँ पे देखिए मेरा वन थर्टी रुपीज का प्रॉफिट बुक हो गया। समझ गए आप कॉन्सेप्ट इंट्राडे में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैंने होल्डिंग्स में से यहाँ पे अपना गोल्ड बीज पहले सेल किया था, वहां से मुझे फंड्स में जो है मार्जिन मिला, उस फंड से मैंने इंट्राडे ट्रेडिंग किया। तो सर यहाँ पे होल्डिंग्स में तो आपका 18 क्वांटिटी दिख रहा है। दोस्तों मैंने सेल किया था होल्डिंग्स, मैंने इंट्राडे जैसे ही क्लोज किया यहाँ पे मेरा जो पहले का मार्जिन था वो रिलीज हो गया और मैंने फिर से गोल्ड बीज को स्क्वायर ऑफ कर लिया। तो स्क्वायर ऑफ कैसे करना है, सेम दोस्तों अगर आपका देखो यहाँ पे मेरा पोजीशन है, मान लो यहाँ पे माइनस थ्री होता तो मैंने क्या करता, डिलीवरी पे यहाँ पे मैं क्लिक करता, यहाँ पे देखें स्क्वायर ऑफ आता, तो मैंने जैसे ही स्क्वायर ऑफ पे करता तो दोस्तों मैंने सेल किया हुआ था पहले, यहाँ पे आपको आता बाई, तो यहाँ पे रिव्यू पे क्लिक करते और यहाँ पे बाई कर लेते। जैसे ही बाई करते आप क्या होता, यहाँ पे आपका जीरो हो जाता और होल्डिंग्स में जो है आपका सेम क्वांटिटी चला आता, जो भी आपने प्रॉफिट एंड लॉस बुक किया था वो यहाँ पे आपको दिख जाता, तो वो आपको पे करना पड़ता। प्रॉफिट होता तो आपको वापस चला आता आपके फंड्स में, अगर लॉस होता तो आपको पे करना पड़ता इंक्लूडिंग ब्रोकरेज। तो दोस्तों ये कॉन्सेप्ट है, मैंने लास्ट वाले वीडियो में बताया है कैसे आप होल्डिंग सेल करके इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हो, जाके आप वो देख सकते हो। तो दोस्तों अब मेनली आपका कंसेप्ट था कि क्या सर इंट्राडे प्रॉफिट को मैं यूटिलाइज कर सकता हूं सेम डे। दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरा 130.35 का जो प्रॉफिट है वो मेरे फंड्स में कहीं नहीं दिख रहा, वो दिखेगा आज शाम को, मेरा सेम मैसेज आएगा मुझे कि आपका 130 रुपीज में इतना आपका ब्रोकरेज हुआ है, आपको 110 रुपीज जो है आपका क्रेडिट हो रहा है। तो कल सुबह मेरा 110 रुपीज यहाँ पे अवेलेबल टू ट्रेड में दिखेगा, कल मैं इसको ट्रेड कर सकता हूँ। कुछ भी क्वेरी होता है आप मुझे InstaGram Learning Mirror ऑनलाइन पे पिंग कर दें, मैसेज कर दें, मैं आपको गाइड कर दूंगा। दोस्तों ट्रेडिंग और Demat Account लिंक जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको कुछ हेल्प और सपोर्ट चाहिए तो कोशिश करें उसी लिंक से ट्रेडिंग और Demat Account ओपन करें। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया तो कृपया लाइक कर दें, अपलोड कर दें, सब्सक्राइब और शेयर कर दें और हमारे साथ ऐसे ही बने रहें नए नए वीडियोज़ के लिए। धन्यवाद दोस्तों।